आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So the question is, हमें ये कंपाउंड्स दिए गए हैं, इनको हमें increasing order of dipole moment में अरेंज करना है, राइट। तो अगर हम बात करें, पहला जो कंपाउंड है वो है हमारा toluene, और जिसका स्ट्रक्चर होता है कुछ इस तरीके से। सेकंड जो मॉलिक्यूल है वो है हमारा ऑर्थोडाइक्लोरोबेंजीन, तो वो हुआ इस, इस तरीके से। थर्ड है हमारा मेटाडाइक्लोरोबेंजीन, तो वो हुआ इस तरीके से। और फोर्थ स्ट्रक्चर है हमारा पैराडाइक्लोरोबेंजीन, तो वो हुआ इस तरीके से, राइट। अब अगर हम बात करें, यहाँ पे हमारा सी एच थ्री मॉलिक्यूल है और ये कार्बन कार्बन बॉन्ड है, तो यहाँ पे जो dipole moment होगा वो काफ़ी ज़्यादा ज़ीरो के आसपास ही होगा, क्योंकि दोनों कार्बन कार्बन बॉन्ड्स हैं यहाँ पे। तो, अ, यहाँ पे जो dipole moment होगा वो एक्चुअली नेग्लिजिबल होगा, लेकिन, अ, यहाँ पे फिर भी dipole moment एग्जिस्ट करेगा, मतलब it is negligible but it is not exactly zero, right. तो क्या है कि हमारा सी एच थ्री जो होता है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो होती है वो एक्चुअली इस तरफ इंक्रीज करेगी, राइट। तो हमारा जो भी dipole moment होगा, भले ही वो नेग्लिजिबल होगा, वो इस डायरेक्शन में होगा, राइट। अ, अब अगर हम बात करें, अ, इसमें क्लोरो कंपाउंड्स की, तो क्लोरीन हमारा ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो इसके dipole moment जो होंगे वो इस डायरेक्शन में होंगे, राइट, कुछ इस तरीके से। अब क्या है कि हमारा, अ, dipole moments की अगर हम बात करें तो हमारा ऑब्वियसली ये कार्बन कार्बन बॉन्ड है, इसका dipole moment नेग्लिजिबल होना चाहिए, क्योंकि हमारा, अ, ये, अ, दोनों ही कार्बन एटम्स हैं, तो इसका जो dipole moment, इसको हम वन लिख लेते हैं, और कार्बन और क्लोरीन बॉन्ड के dipole moment को हम म्यू टू लिख लेते हैं, राइट। और दोनों की डिफरेंट वैल्यूज़ होंगी ऑब्वियसली, क्योंकि क्लोरीन जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इसलिए हमारे, अ, जो म्यू टू की वैल्यू होगी वो हमेशा म्यू वन से ज़्यादा होगी, राइट। अब अगर हम इन तीनों कंपाउंड्स को आपस में कंपेयर करें तो, अ, क्या होता है कि हमारा ये जो है मॉलिक्यूल है, इसका रिजल्टेंट डाइपोल निकालने का तरीका होता है mu A square plus mu B square plus two mu A mu B और कॉस थीटा, जिसमें ये जो थीटा होता है वो हमारा angle between the dipole moments होता है, राइट। तो अगर हम ortho डाइक्लोरो की बात करें तो इसमें जो एंगल है वो 60 डिग्रीज़ का है, meta डाइक्लोरो की बात करें तो इसमें बॉन्ड्स के बीच में एंगल 120 डिग्रीज़ का है, और पैरा के केस में हमारा dipole moment जो है वो 180 डिग्रीज़ का है। तो हमें रिजल्टेंट dipole moment निकालने हैं, राइट। तो ortho के केस में एंगल हुआ 60 डिग्रीज का और ये दोनों ही हमारे बॉन्ड सेम है तो दोनों को ही हम म्यू टू लिख सकते हैं। Mu two square plus two mu two square और ये होगा cos 60 degree. Cos 60 degree की वैल्यू होती है वन बाई टू, राइट। तो ये हो जाएगा बेसिकली हमारा under root three mu two, ये ortho के लिए। अगर हम meta की बात करें तो meta में होगा म्यू टू स्क्वायर, अगेन हमारे दोनों बॉन्ड सेम हैं, और ये टू म्यू टू स्क्वायर और कॉस वन ट्वेंटी डिग्री, क्योंकि meta में एंगल वन ट्वेंटी था, उसकी वैल्यू होती है minus one by two, right. तो ये जो होगा इसको अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारा म्यू टू स्क्वायर से म्यू टू स्क्वायर कट जाएगा, तो इसकी फाइनल वैल्यू जो आएगी वो आएगी म्यू टू। लास्ट है पैरा। तो पैरा में एक्चुअली जो बॉन्ड एंगल है वो 120 डिग्रीज है, तो उसको हम डायरेक्टली भी देख सकते हैं कि वो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। 180 डिग्रीज की वैल्यू होती है माइनस वन, तो ये एक्चुअली हो जाएगा mu two minus mu two का होल स्क्वायर, राइट। और क्योंकि म्यू टू दोनों वैल्यूज़ इक्वल हैं तो इसकी वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो। तो अगर हम इन चारों मॉलिक्यूल्स की बात करें तो पहले मॉलिक्यूल में हमारा रिजल्टेंट dipole moment था म्यू वन, सेकंड में है हमारा under root three mu two, fourth में है म्यू टू और फिफ्थ में है ज़ीरो। तो हमारा ऑब्वियस सॉरी फोर्थ में है हमारा एक्चुअली ज़ीरो। तो आ, हमारा फोर्थ जो है वो सबसे कम dipole moment वाला मॉलिक्यूल होगा, उससे ज़्यादा होगा हमारा म्यू वन का, क्योंकि अभी हमने बताया था कि म्यू वन जो होगा वो म्यू टू से कम वैल्यूज़ रखेगा, तो ये दोनों वैल्यूज़ ऑब्वियसली म्यू वन से बड़ी होंगी। तो फिर आएगा हमारा फर्स्ट, अब आएगा सेकंड और थर्ड। तो सेकंड और थर्ड में ऑब्वियसली जो रूट थ्री होता है इसकी वैल्यू one point seven three two होती है, तो ये वाली वैल्यू रूट टू से बड़ी होगी। तो सबसे ज़्यादा dipole moment आया सेकंड का, फिर आया थर्ड का, फिर फर्स्ट का, फिर फोर्थ का। This is the final order for the dipole moment.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।